Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? बढ़िया हो गए और मैं भी बढ़िया हूँ। कल हमने जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने ये वाली फ्रॉक का मैंने आपको पूरी डिटेल बताई थी कि मैंने इसको कैसे बनाया, यहाँ से स्टार्ट की करके हम नीचे तक लेके गए, फिर हमने यहाँ पे कितने स्टिचेस रखे और उसको कैसे कैसे इंक्रीज़ किया और पूरी ही डिटेल कैसे हमने इसके डिवीज़न की हुई है और कितनी हमने इसके crochet रखे हैं, यहाँ तक कितने रखे आगे, मीन्स के full detail A to Z मैंने इसकी पूरी डिटेल आपको इसकी फर्स्ट वीडियो पार्ट वन में सब कुछ बता चुकी हूँ। तो आज हम क्या करने जा रहे हैं, आज हम फिर इसका जो हमने इसमें पैटर्न डाला ना वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। ये देखिए पैटर्न कुछ अलग सा है, ये देखिए। तो इसको आज हम स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे कि ये हमने कैसे बनाना है ये वाला पैटर्न। ये देखिए आज हम ये वाला पैटर्न बनाने जा रहे हैं। ये देखिए ये वाला पैटर्न हमने कैसे बनाना है, आज हम ये बनाएंगे। इजी सा पैटर्न है, सिंपल सा पैटर्न है, पर इसको थोड़ा एक ट्विस्ट के साथ बनाया हुआ है, इसलिए ये थोड़ा ये देखिए अलग दिख रहा है। ये देखिए और देखो दोनों साइड ही सेम आएंगी इसकी। ये देखिए तो फिर करते हैं स्टार्ट आज की वीडियो जिसमें हम ये वाला पैटर्न हम बनाने जा रहे हैं। तो पहले इसके लिए हम बेसिक चेन डाल लेंगे। ये देखिए ये जो हमारा ये तीन तीन चेन्स पे हमने बनाया हुआ है, मीन्स के हमें थ्री चेन्स पे हम ये हमारा एक बन के आएगा। थ्री चेन थ्री चेन ऐसे हमने इसको बनाना है, ठीक है। तो फिर हम स्टार्ट करते हैं अपना ये वाला पैटर्न बनाना। तो इसके लिए पहले हम डालते हैं चेन और फिर हम डालते हैं ये वाला पैटर्न। पहले इसके लिए हमने बेसिक चेन डाल लेनी है, क्योंकि मैं आपको थोड़ा सा ही बताऊंगी इसको, तो इसलिए मैं थोड़ी सी चेन ही डालूंगी। जी देखिए हमने थोड़ी सी चेन इसके डाल ली। अब इसके बाद क्या करेंगे हम, ये हमारी होगी बेसिक चेन्स। इसके बाद फिर हम वन टू थ्री चेन डालेंगे। ये हमारी यहाँ से सेकंड रो स्टार्ट होगी और यहाँ पे हमने थ्री चेन्स डाल ली। अब थ्री चेन्स डालने के बाद हम यहाँ पे ये देखिए फर्स्ट में थ्री चेन्स को छोड़ के इसमें थ्री करेंगे डबल crochet, वन टू और थ्री। क्योंकि हमने इसमें थ्री डबल crochet किए हैं तो ये हमारे ये देखिए थ्री डबल crochet करने के बाद हम यहाँ पे वन और टू चेन छोड़ के यहाँ पे इसको स्लिप स्टिच के साथ ऐसे ला के इसको यहाँ पे ऐसे जोड़ लेंगे। ये देखिए, ये हो गया हमारा। फिर हम यहाँ पे फिर तीन चेंज करेंगे, one two three. Three chains करने के बाद फिर यहीं पे ही हम फिर थ्री डबल crochet करेंगे। वन, ध्यान से आप देखिए, है तो बहुत आसान, पर देखने में शायद कुछ कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, पर बहुत ही आसान है। वन टू थ्री, थ्री हमने कर लिए। थ्री करने के बाद फिर हम देखिए एक और दो, दो चेन छोड़ के इसको यहाँ पे फिर हम स्लिप स्टिच के साथ इसको ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे। फिर ऐसे ही हमने फिर वन टू थ्री चेन्स डालनी है और यहाँ पे फिर थ्री डीसी करने हैं, और थ्री डीसी करने के बाद फिर हमने स्लिप स्टिच के साथ ऐसे ही इसको जोड़ लेना है। तो ये जो हमारा फर्स्ट रो है हम ऐसे ही पूरी कंप्लीट कर लेंगे। मैं यहाँ तक इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर हम सेकंड से फिर स्टार्ट करते हैं। अभी हम आगे अपनी नेक्स्ट रो पे। नेक्स्ट रो पे देखिए हमने यहाँ पे फिर हम देखिए वन टू और थ्री चेन्स डाल लेंगे। थ्री चेन्स डालने के बाद फिर हम यहाँ पे करेंगे थ्री डीसी जैसे हमने पहले किए थे। One two three, three DC डालने के बाद अब हम इनको स्लिप स्टिच के साथ कहाँ पे ज्वाइंट करेंगे, हम यहाँ पे आके इसको ज्वाइंट करेंगे स्लिप स्टिच के साथ यहाँ पे। ये देखिए जो हमारी ये पहली वाली हमारी चेन डाली थी वहाँ पे हम आ जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइंट कर दिया। और फिर हमने यहाँ पे फिर चेन बनानी है और यहाँ पे फिर हमने डीसी करनी है। अभी यहाँ पे देखिए फिर हम वन टू थ्री चेन बनाएंगे। थ्री चेन बनाने के बाद अब हमने जो करने है, ये जो हमारी चेन है इसमें हमने थ्री डीसी करनी है। वन टू थ्री। अब इसको हम स्लिप स्टिच के साथ ये देखिए यहाँ पे ज्वाइंट कर देंगे। ये जो हमारा ये वाला है, यहाँ से हम यहाँ पे इसको लाके यहाँ पे ऐसे करेंगे।
ये देखिए, पहले हमने जो डीसी किए थे वो इस साइड पे आ गए और ये जो रो है वो हम इस साइड से ऐसे कर रहे हैं। फिर यहाँ पे फिर ऐसे ही तीन डीसी करेंगे, सॉरी तीन पहले चेन डालेंगे, वन टू थ्री, उसके बाद तीन डीसी इस चेन में। ये देखिए ये हमारी चेन आ गई, इसमें हम फिर तीन डीसी करेंगे, one two three. Three DC करने के बाद फिर हम इसको स्लिप स्टिच के साथ स्लिप यहाँ पे, ये देखिए हम इसको फिर यहाँ पे ले आएंगे। ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए बस आपने ये ध्यान रखना, हमने यहाँ पे वन टू थ्री के ऊपर भी हमारे वन टू थ्री आ गए, फिर हम ऊपर वन टू थ्री करेंगे, फिर यहाँ से फिर हम इसको ऐसे कर लेंगे जैसे हमने फर्स्ट में किया था सेम वैसे ही फिर यहाँ से स्टार्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे हम करेंगे तीन डीसी। ये देखिए बस हमने ऐसे ही इसको करते जाना है। मैं एक रो आपको फिर बता देती हूँ कि हमने इसको कैसे करना है। नेक्स्ट रो फिर ध्यान से देख लीजिए, हम यहाँ पे वन टू थ्री करेंगे, थ्री करने के बाद फिर देखिए जो हमने फर्स्ट में करना ना, फर्स्ट तो हम यहीं पे ये जो हमारा यहाँ पे जॉइंट आएगा वहीं पे करेंगे फर्स्ट वाले हम वन टू और थ्री। थ्री crochet और थ्री चेन्स, बस यही है वन। इसके बाद हमने इसको, हम हमेशा ही थ्री करने के बाद इसको डीसी के साथ जोड़ देते हैं, फिर उसके बाद फिर हम थ्री चेन स्टार्ट करके आगे हम करते हैं। ये देखिए अब हम इसको यहाँ पे स्लिप स्टिच के साथ इसको कर देंगे ज्वाइंट। ये देखिए और यहाँ पे फिर हम थ्री चेन्स डालेंगे। हम जब भी डीसी करेंगे हर डीसी से पहले हमारे तीन चेन और तीन डीसी हम ऐसे ही कर रहे हैं, वन टू थ्री चेन, और अब इसमें हमारे ये जो चेन पहले बनाई थी इसमें हमारे three DC, one two and three.
थ्री चेन के बाद फिर हम ये देखिए इसको यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे हम इसको फिर स्लिप स्टिच के साथ ये देखिए यहाँ पे, इसके बाद फिर हम तीन चेन फिर डाल लेंगे, वन टू थ्री। चेन्स के बाद फिर ये देखिए हमारी ये चेन वाली आ गई, ये देखिए इसमें फिर हमने थ्री डीसी कर लेनी है, वन टू एंड थ्री। फिर हम फिर देखिए यहाँ पे ये देखिए स्लिप नॉट के साथ इसको फिर यहाँ से ज्वाइन कर लेंगे। फिर नेक्स्ट रो फिर हमारी हम यहाँ से स्टार्ट कर देंगे, यहाँ पे पहले तीन डीसी करेंगे यहीं पे, और उसके बाद यहाँ पे स्लिप नॉट के साथ इसको जोड़ देंगे, इस चेन में थ्री डीसी करेंगे और फिर चेन डालेंगे, फिर यहाँ पे इसको ज्वाइन करके फिर यहाँ पे देखिए ऐसे ही हमने इसको ऐसे बुनते जाना। ये देखिए हमारी एक रो की डायरेक्शन इस साइड पे है और नेक्स्ट के देखिए इस साइड पे, और फिर हमारे इस साइड पे, ऐसे ही हमने इसको बुनते जाना है। ये देखिए और ऐसे बुनते जाएंगे तो हमारे जो प्रोजेक्ट बन के आएगा उसकी लुक ऐसे आएगी। ये देखिए ये आप देख ही रहे होगे। ये देखिए एक बार हमारे चेन्स मतलब कि जो हमारे crochet है इस साइड पे जा रहे हैं, ये देखिए, फिर दूसरी बार हमारे इस साइड पे जा रहे हैं, फिर हम इस साइड से कर रहे हैं, फिर हम इस साइड पे जा रहे हैं, ऐसे ही हमने इसको करते जाना है और हमारा ये देखिए पैटर्न बनकर तैयार हो जाना है। बाकी पूरी मैंने आपको इसकी डिटेल बताई दी है कि मैंने इसको कैसे crochet किया हुआ है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्रोजेक्ट के साथ, कुछ knitting वर्क, कुछ crochet वर्क या कुछ knitting टिप्स या knitting हेल्प के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।